Hello and welcome everyone guys, कैसे हो आप सभी लोग? स्वागत है आप सभी का educaptain पर। तो simplification and surds and indices निपटाते हैं आज, ठीक है। एग्जामिनर तो पहले ही आप लोगों का इसको नंबर सिस्टम के अंदर इंक्लूड कर देता है कि लो भाई नंबर सिस्टम के अंदर इंक्लूड कर दिया मैंने, ओके। कह रहा हूँ नंबर सिस्टम से क्वेश्चन पूछ रहा हूँ, बट एक्चुअली में पूछता कहाँ से वो simplification से, Surds and Indices से। तो आज हम इसको निपटा लेते हैं, ठीक है। सारे इंपॉर्टेंट आपको अंडरस्टैंडिंग में देने वाला हूँ, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि आपके एग्जाम ओरिएंटेड है वो हम यहाँ पे करने वाले हैं हर बार की तरह, जैसे कि हर अपने Lecture के अंदर करते हैं। ओके, तो स्टार्ट करते हैं। देखो हर बार की तरह मैं आप लोगों को बता दूं कि पहले हम थोड़ी कंसेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग लेंगे, फिर अपने चीज़ों को हम टाइप वाइज डिवाइड कर देते हैं, तो हम उस तरीके से करेंगे। Okay, number sorry Telegram channel हमारा देखो अपने आप ही आ जाता है ना, ठीक है, मतलब खुद आ जाता है अपने आगे अपने आप कि यार मेरे को भी थोड़ा दिखा दो, है ना। आप लोगों की बहुत ज़्यादा टेंशन है इसको, हमारे टेलीग्राम को। तो Telegram Channel है हमारा Quants LRDI ki mehfil। पीडीएफ कहाँ मिलेंगी? यहीं पे मिलेंगी। आप लोग की क्विजीज कहाँ पर होती हैं? टेलीग्राम पर होती है। कोई भी नोटिफिकेशन मुझे देना होता है कि भाई मेरे लेक्चर्स वगैरह कहाँ पर आ रहे, यहीं पर आएंगे। आपको कुछ भी डाउट पूछना है टेलीग्राम पे पूछना है, सब कुछ टेलीग्राम पर है। कमेंट में वो मत किया करो कि कमेंट में दिक्कतें हो जाती हैं, तो, तो Telegram Channel पे आ जाया करो। आप जैसे बहुत सारे बालक हमारे साथ जुड़े हुए हैं जिनके दुख दर्द मैं अपने साथ बांटता रहता हूँ, है ना, शेयर करते रहते हैं हम आप लोग आप दूसरे एक दूसरे के साथ। तो Telegram Channel मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। देखिए जी, this is Quants LRDI ki mehfil, ये मेरा चेहरा और ये Lecture मैंने जैसे कि मैं पूरा अपडेट वगैरह करता रहता हूँ कि कब मेरे Lecture वगैरह आने वाले हैं, सब कुछ। देखो यहाँ पर हमारी क्विजीज वगैरह भी होती रहती हैं, बच्चों को मैं प्रॉपर मोटिवेट करता रहता हूँ क्विजीज के थ्रू। ओके, मैं थोड़ा सॉल्यूशन भी देता हूँ, जब मैं कुछ क्वेश्चंस वगैरह पूछता हूँ तो मैं उसका सॉल्यूशन भी देता हूँ कि ये देखो इसका सॉल्यूशन था, मैंने उस Lecture के अंदर करवा रखा था। तो प्रॉपर हमारा एक पढ़ाई का इन्वायरमेंट बना रहता है, थोड़ा शेर व शायरी भी हो जाती है। बाकी अगर मैं बात करता हूँ प्रॉपर प्लेलिस्ट कहाँ मिलेगी सर, कि हमें पूरा एक वन शॉट के अंदर पता चल जाए, पूरा एक रिलेवेंट सा कंसेप्ट, पूरा एक रिलेवेंट हमें क्वांट मिल जाए जिसे पढ़ के हम एग्जाम के अंदर अच्छा सा स्कोर कर लेना, कहाँ मिलेगी? educaptain Channel ओपन करो, पूरी प्लेलिस्ट बना रखी है मैंने 2024 quantitative aptitude, देखो रेशन प्रोपोर्शन से स्टार्ट कर रखा है, पूरी प्लेलिस्ट आप लोगों की मैंने यहाँ पर बना रखी है। ओके, तो आप लोग यहाँ से जाके देख सकते हो। अब हम बढ़ते हैं अपने चैप्टर के ऊपर। ओके, सो एक सेकेंड बस, मैं थोड़ा यहाँ पे अपनी एसी चालू कर लूँ, गर्मी बहुत हो रही है आजकल के टाइम पर।
ठीक है जी, तो अभी हम कंसेप्ट करने जा रहे हैं अपना कंसेप्ट है हमारा डिफरेंस एंड प्रोडक्ट। तो इससे रिलेटेड मैं पहले ना आप लोगों का थोड़ा सा कंसेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग बिल्ड करूँ ताकि आप लोगों को जो मैं अभी क्वेश्चन करवाने वाला हूँ वो थोड़ा सा आप लोगों को समझ आ जाए ना। जैसे कि अगर मैं आप लोगों से एक बात मुझे बताओ, मेरे पास यहाँ पर वन अपॉन थ्री है गाइज और यहाँ पर मेरे पास वन अपॉन फाइव है। वन अपॉन थ्री में से मैं वन अपॉन फाइव अपना माइनस कर रहा हूँ, तो आप क्या करोगे सर, क्रॉस मल्टीप्लाई कर दोगे, है ना, क्रॉस मल्टीप्लाई। हालांकि क्रॉस मल्टीप्लाई कुछ नहीं होता है, हमारा एलसीएम ही होता है, ठीक है। तो क्रॉस मल्टीप्लाई कर देंगे हम, फाइव इधर गया, थ्री इधर गया, तो five minus three upon five three ज़ा फिफ्टीन। सो ये मेरे पास आया two upon fifteen, okay, two upon fifteen. But अब इन क्वेश्चंस जो मैंने आप लोगों को अभी क्वेश्चंस करवाने वाला हूँ ना, इस क्वेश्चंस के अंदर ना आप लोगों को अभी मैं इस तरफ से इस तरफ लेके गया हूँ ना, आप लोगों को लेफ्ट हैंड साइड से राइट हैंड साइड लेके गया हूँ, बट क्वेश्चन जो अभी मैं आप लोगों को करवाने वाला हूँ ना, वो एक क्वेश्चंस के अंदर आपको राइट हैंड साइड से लेफ्ट हैंड साइड लेके जाना पड़ता है, ठीक है। मतलब आपको सिर्फ और सिर्फ इस तरीके से नंबर दे दिए जाएंगे, आपको इस नंबर से इस फॉर्म में कन्वर्ट करना है, ठीक है जी। अब वो कन्वर्ट कैसे करोगे वो मैं आप लोगों को सिखाता हूँ। आप लोगों को एक पंद्रह को एक ऐसे दो नंबर के अंदर ब्रेक करना है जिसके बीच में डिफरेंस छोटे से छोटा हो, ठीक है, जिस, जिसके बीच में डिफरेंस कम से कम हो। तो आप पंद्रह को ऐसे दो नंबर्स के अंदर ब्रेक करो जिसके अंदर डिफरेंस कम से कम हो। तो आप बोलोगे सर फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, इससे और कोई नंबर है क्या, पॉइंट में नहीं जाना, इंटीजर्स में रहना है मैं, ठीक है। तो वो दो नंबर्स कौन से हो गए सर, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन। छोटे नंबर को हमेशा आगे रखना है, बड़े नंबर को पीछे रखना है, ठीक है। छोटे नंबर को मैंने आगे रख लिया जनाब, बड़े नंबर को मैंने पीछे रख लिया, ठीक है। इन दोनों के बीच का गैप ना आपका वही होना चाहिए जो ऊपर लिखा हुआ है, ठीक है। जैसे कि यहां पर इन दोनों के बीच का गैप टू है तो ये मेरा ऊपर लिखा है। अगर ये चीज सेम है दोस्तों, अगर ये चीज सेम है यानी कि इन दोनों के बीच का गैप वही है जो ऊपर लिखा है, तो कुछ नहीं करना आप लोगों को, सीधा सीधा ये नंबर उठा के, यानी कि वन अपॉन थ्री, थ्री को मुझे वन अपॉन थ्री लिख देना है, फाइव को मुझे वन अपॉन फाइव लिख देना है, डेट सीट, ठीक है। वही फॉर्म मेरी बन जाएगी। क्लियर है बात आई समझ आपको? प्रूफ वगैरह मैं दे रहा हूं कि हम ऐसा कर क्यों रहे हैं। अभी जब क्वेश्चंस आगे करवाऊंगा ना तो बहुत सारे बच्चों के दिमाग में रह, ये रहेगा कि यार सर ये ऐसा हो क्यों रहा है। हालांकि एग्जाम के अंदर नहीं पूछा जाएगा कि सर ऐसा हो क्यों रहा है, और मैं भी जस्ट इस वजह से समझा रहा हूँ ताकि आप लोगों को थोड़ा कंसेप्ट, थोड़ी सी कंसेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग हो जाए, ताकि आप लोग क्वेश्चंस को समझ पाओ करते टाइम। ओके, तो जब भी आपको इस तरीके से नंबर दिए जाते हैं ना, जब भी आपको इस तरीके से नंबर दिए जाते हैं गाइज कि टू अपॉन फिफ्टीन वगैरह इस तरीके से, तो आपको उसको ब्रेक किस तरीके से करना है वो मैंने आप लोगों को बता दिया है। मैं एक बार बात अपनी रिपीट कर देता हूं कि अगर आपको टू अपॉन फिफ्टीन है, डिनोमिनेटर को ऐसे नंबर्स के अंदर ब्रेक करना है, ऐसे दो छोटे नंबर के अंदर ब्रेक करना है जिनके बीच का गैप कम से कम हो, ठीक है। सो मैंने देखा भाई बीच का गैप आपका कम से कम है थ्री और फाइव, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन। फिर मैंने जैसे कि यहाँ पर इनके बीच का गैप देखा दो, तो अगर इनके बीच का गैप वही है जो ऊपर न्यूमरेटर में लिखा है, अगर इनके बीच का गैप वही है गाइज, तो मैं क्या करूंगा, सीधा सीधा इस थ्री को वन अपॉन थ्री लिख दूंगा, इस फाइव को वन अपॉन थ्री फाइव लिख दूंगा, मेरा वही नंबर बन जाएगा जो कि जिस नंबर से मैंने इसको बनाया था।
ठीक है, यानी कि यहाँ लेफ्ट से गाइज लेफ्ट से राइट जाने की टेक्निक तो आप लोगों को पता ही थी, राइट से राइट से लेफ्ट आने का भी फॉर्मूला आप लोगों को पता चल गया, मतलब तरीका पता चल गया, फॉर्मूला नहीं तरीका पता चल गया। ओके, अब मैं आप लोगों को ना एक क्वेश्चन देखता हूँ, इसी का एक छोटा सा पार्ट ले लेते हैं। ओ, ओ, क्या हो रहा है ये, ठीक है, एक छोटा सा हम इसी का पार्ट ले लेते हैं। जैसे कि मेरे पास वन अपॉइंट सिक्स है प्लस वन अपॉइंट ट्वेल्व है, वन अपॉइंट आई थिंक थर्टीन था, ट्वेंटी एंड थर्टी, वन अपॉइंट ट्वेंटी है, वन अपॉइंट थर्टी है मेरे पास यहाँ पर। ठीक है, एक इसी का पिछले क्वेश्चन का मैंने छोटा सा पार्ट ले लिया, तो मुझे अब ये सारा सोल्व करके दिखाना है ना। अब आप देख पा रहे हो कि सर ये जो मेरा वन अपॉइंट सिक्स है ना, इस फॉर्म में लिखा गया है। अगर मैं इस वन अपॉइंट सिक्स को इस फॉर्म में लिखूंगा तो कैसे लिखूंगा कि मुझे सिक्स को ना ऐसे छोटे छोटे नंबर के अंदर ब्रेक करना है जिसके बीच में गैप कम से कम हो। तो आप बोलोगे सर टू थ्री ज़ा सिक्स, और छोटे नंबर को मुझे आगे ही रखना है, ओके ना। और इस ट्वेल्व को मुझे यहाँ इसी तरीके से ब्रेक करना है, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व हो गया, फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी हो गया, फाइव सिक्स ज़ा थर्टी हो गया। ओके, सो इस तरीके से मैंने ब्रेक कर दिया। और आपको पता है sir one upon, one upon two into three था, तो इस चीज को मैंने इस तरीके से लिखा था one upon three minus one upon five, तो इसको वन अपॉइंट टू इंटू थ्री है तो इसको मैं इस तरीके से भी तो लिख सकता हूँ। मैं इसको मिटा दूं क्या? मिटा देता हूँ ना। अब उम्मीद करता हूँ आप लोगों को क्लियर तो हो ही गया होगा। मैं इसको इरेज कर देता हूँ ना, जिसको थोड़ी दिक्कत होगी वो थोड़ा स्क्रीनशॉट वगैरह ले लेना यहाँ पर। बट ये मैं चीज़ की गारंटी देता हूँ आप लोगों को बिल्कुल चीज़ें एकदम ए टू जेड समझ आएंगी। ऐसा नहीं होगा कि सर मुझे तो रटना पड़ रहा है, ये हो गया वो हो गया, नहीं, समझ सारा कुछ आएगा आप लोगों को, पूरी अंडरस्टैंडिंग देता हुआ चलूंगा। सो, तो अभी आप लोगों ने देखा कि सर इसको ब्रेक कैसे कर सकते हैं, वन अपॉन टू इंटू थ्री है तो इसको मैं लिख दूंगा one upon two minus one upon three, ठीक है। ये मेरा वन अपॉन थ्री है plus one minus one upon four. आपको पता चल गया ना मेरा माइनस क्यों लिख रहे हैं हम यहाँ पर, क्योंकि इस स्टेप से हमें इस स्टेप पर इस तरीके से ही आना होता है, ठीक है। प्लस वन अपॉन फोर है, माइनस वन अपॉन फाइव आ गया, प्लस वन अपॉन सिक्स है, माइनस वन अपॉन सिक्स हो गया। तो आप एक चीज देख पा रहे हो कि ये मेरा माइनस वन अपॉन थ्री से plus one upon three cancel हो जाएगा, माइनस से प्लस, माइनस से प्लस, ये मेरा कैंसिल हो गया। सो मेरे पास फाइनली आ जाएगा यहाँ पर one upon two minus one upon six, तो इसको मैं सोल्व कर लूंगा, ठीक है ना। तो आपके पास एग्जाम के अंदर इस तरीके से सीरीज बनी आती है कि भाई इसे मुझे सोल्व करके दिखाओ, तो आपको इस तरीके से सोल्व करना होता है इसको। उम्मीद करता हूँ क्लियर हो गया होगा आप लोगों को। अब हम चलते हैं आगे। अब देखो ये मेरे पास इस तरीके से सीरीज है। तो अभी मैंने आप लोगों को बताया भाई क्या करना होगा आप लोगों को, इन दोनों को, इसको नंबर को ब्रेक करना है जिसके बीच का, ऐसे दो नंबर्स के अंदर ब्रेक करना है जिनके बीच का गैप कम से कम हो। ओके, सो टू थ्री सिक्स है। यहाँ पर आपने लोगों ने देखा सर वन का गैप है। अभी आप लोगों के दिमाग में मुझे पता है एक डाउट हो रहा है कि सर अगर यहाँ पे जो डिफरेंस है ये अगर इसके इक्वल ना हुआ तो, न्यूमेरेटर का इक्वल ना हुआ तो वो कैसे करेंगे, अभी जस्ट बताऊंगा, थोड़ी देर रुक जाओ, वेट करो। सो यहाँ पर देख रहे हो थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, फोर फाइव ज़ा फिफ्टीन, फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी, फाइव सिक्स ज़ा थर्टी, और यहाँ पर अगर मैं देखता हूँ इलेवन इंटू ट्वेल्व, तो अभी आप लोगों ने देखा सर ये बीच वाले नंबर तो मेरे कैंसिल हो जाते हैं, थ्री से थ्री कैंसिल हो जाएगा, फोर से फोर कैंसिल हो जाएगा, है ना। बीच वाले नंबर तो दोस्तों मेरे कैंसिल ही हो जाते हैं, ये कैंसिल हो जाएगा थ्री से, ये मेरा फोर कैंसिल हो जाएगा, ये मेरा कैंसिल हो जाएगा, यानी कि शुरुआत वाला और आखिरी वाला नंबर मेरे पास बचता है। यानी कि अभी आप लोग देख पा रहे हो कि मेरे पास यहाँ पर टू बचा है गाइज और रिमेनिंग आपका थ्री रह गया, यानी कि इनिशियल नंबर और लास्ट वाला नंबर मेरे पास रहते हैं, बाकी सारे नंबर मेरे पास कैंसिल हो जाते हैं। अभी आप लोगों ने लॉजिक देख लिया कि सर ऐसा क्यों होता है, ठीक है। लाइटनिंग वगैरह ठीक है ना, मुझे ऐसा लगता है कि इस टाइम थोड़ा लाइट वगैरह कम हो जाती है। एक सेकेंड, उम्मीद करूँ थोड़ा सा फर्क पड़ा होगा। चलो, तो अभी हमने जस्ट थोड़ी देर पहले देखा कि भाई आपका शुरुआत वाला नंबर दोस्तों और लास्ट वाला नंबर बचता है, तो बस one upon two minus one upon twelve, ठीक है। सोल्व कर लेंगे इसका, एलसीएम आ जाएगा ट्वेल्व, टू सिक्स द ट्वेल्व माइनस वन, तो answer is seven upon twelve is my answer, ठीक है जी, seven upon twelve is my answer. Okay, अब इस वाले क्वेश्चन को करते हैं, आ जाइए इस वाले क्वेश्चन पर। तो इसको ब्रेक करो जिसके बीच में कम से कम गैप हो, तो आप कहोगे सर थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन ही होता है, बिकॉज इससे पास वाले नंबर तो कोई हो नहीं सकते। फाइव सेवन ज़ा थर्टी फाइव हो गया सर, सेवन नाइन ज़ा सिक्सटी थ्री और नाइन इलेवन ज़ा नाइन्टी नाइन। अब आपने एक चीज़ नोट करी सर, अब आपने एक चीज़ नोट करी कि सर इन दोनों के बीच का गैप तो टू है, बट यहाँ पर न्यूमेरेटर में वन लिखा है, इन दोनों के बीच का गैप तो टू है, बट न्यूमेरेटर में वन है, टू है, वन है, टू है, वन है। तो सर अब किस तरीके से करेंगे? आपने हमें बताया था कि अगर डिफरेंस और न्यूमेरेटर सेम हो तो सीधा वही नंबर उठा के और लास्ट वाला नंबर उठा के और ऊपर वन वन रख के उनका बीच का डिफरेंस लिख देते हैं हम, मतलब माइनस कर देते हैं, one upon two minus one upon twelve. तो अब इसको किसको, इस क्वेश्चन को किस तरीके से करेंगे, है ना, ये आप लोगों के दिमाग में आ रहा होगा। कोई बात नहीं भाई, देखो आप बड़े आसानी से इस क्वेश्चन को भी कर लोगे। कुछ नहीं करना, अगर आपका डिफरेंस न्यूमेरेटर के बराबर ना हो तो कुछ नहीं करना, आपको सेम चीज करनी है एज इट इज जो आप लोगों ने पिछले ऊपर वाले क्वेश्चन में करी है। क्या शुरुआत वाला number, initial number, last number उठा के लिख देना एज इट इज, यानी कि one upon three minus one upon eleven, ठीक है। बस एक एक्स्ट्रा काम करना है कि जब आपका डिफ-, न्यू डिफरेंस ऊपर वाले न्यूमेरेटर से मैच ना कर रहा हो तो आपको करना क्या है, यही डिफरेंस उठा के बाहर लिख देना है वन अपॉन टू, ठीक है, वन अपॉन टू। बात आ रही समझ? ऐसा क्यों होता है सर, क्यों कर रहे हैं हम ऐसा, मैं आप लोगों को बताता हूँ, जल्दी बताऊंगा आपको। देखो हम ऐसा करते क्यों है कि मतलब यहाँ पर वन अपॉइंट टू आया कैसे, कि हम ऊपर का डिफरेंस और ये नीचे का डिफरेंस, मतलब ऊपर का न्यूमेरेटर इनके बीच का डिफरेंस बनाने के लिए हम करते क्या है कि ना, टू को और ऊपर नीचे ना सेम नंबर से मल्टीप्लाई कर देते हैं, जैसे कि यहाँ पर टू और अपॉन में टू से मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है। तो अब ये जो ऊपर वाला टू है ना, यहाँ पर टू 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 हो जाएगा, तो डिफरेंस सॉरी न्यूमेटर और डिफरेंस तो बराबर हो जाएगा। तो जब न्यूमेटर और डिफरेंस बराबर हो जाता है ना, तो वो चीज तो मेरी ये बन जाएगी, क्लियर है। जब हमने देखा भी जब भाई न्यूमेटर और डिफरेंस बराबर होते हैं तो वही चीज ये बना देती है, ओके। और ये मेरा one upon two as it is यही आ गया, ठीक है। तो अगर ये चीज अगर आप लोगों को समझ आ गई तो वेल एंड गुड, वरना कोई दिक्कत नहीं, एग्जाम के अंदर नहीं पूछी जाती। मैंने आप लोगों को एक ट्रिक बता दी है क्या, कि अगर भाई न्यूमेटर और डिफरेंस सेम ना हो तो आप क्या करो, डिफरेंस उठा के बाहर लिख दो, बाकी एज इट इज सब सेम कर देना, ओके। इसको सोल्व कर लेंगे हम लोग। अब हम आगे बढ़ते हैं। <laughs> अब यहाँ पे देख लो आप लोग, यहाँ पर अगर मैं देखता हूँ तो टेन को मुझे करना है, छोड़ ऐसे दो नंबर्स के अंदर ब्रेक करना है जिनका डिफरेंस कम से कम हो। तो सर टू फाइव ज़ा टेन, इसके अलावा और कोई नंबर नहीं होता। फाइव एट ज़ा फोर्टी है ना, एट इलेवन ज़ा, यहाँ पर अगर देख पा रहे हो तो यहाँ पर इनके बीच का डिफरेंस थ्री है, यहाँ पर बीच का डिफरेंस थ्री है, आठ तीन ग्यारह, बीच का डिफरेंस थ्री है। इसी तरीके से यहाँ पर भी मैं ब्रेक कर दूंगा, सेवनटीन इंटू ट्वेंटी, बीच का गैप थ्री है। तो एक बार मुझे बताओगे आप लोग क्या बनेगा यहाँ पर, बताओगे? पहले एक बार वीडियो पोस्ट करो, खुद से ट्राई करना, ठीक है। तो भाई देखो डिफरेंस बच्चों, डिफरेंस और न्यूमेटर मेरा सेम नहीं है, तो डिफरेंस मैं एज इट इज बाहर लिख दूंगा। बाकी अभी मैंने आप लोगों को क्या बताया, बाकी सारी चीज सेम है, शुरुआत वाला नंबर और लास्ट वाला नंबर, यानी कि one upon two minus one upon twenty, that's it, खत्म। सोल्व कर लोगे आप लोग। क्लियर है? उम्मीद करता हूँ क्लियर हो गया होगा आप लोगों को, ओके। अब ये वाला क्वेश्चन आप लोगों का होमवर्क में है, इसको प्लीज इसका आंसर करिएगा आप लोग, ठीक है। अब आप लोगों को कोई दिक्कत नहीं आएगी, हर तरीके का कंसेप्ट हमने कर लिया। Under root and summation series, under root ये बच्चों ये वाला आपका बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। cuet के पॉइंट ऑफ व्यू से तो ज्यादा इंपॉर्टेंट है आप लोगों का, बिकॉज आते हैं इस पे से क्वेश्चन। कुछ नहीं करना, जब भी आपकी समेशन सीरीज इनफाइनाइट तक जाती है, सॉरी अंडर रूट नाम दिया है मैंने, जब भी आपका अंडर रूट लगा के इनफाइनाइट तक जाता है तो ऐसे दो नंबर्स के अंदर ब्रेक करना है हमें जिनके बीच का डिफरेंस आपका वन हो। इस अंडर रूट वाले नंबर को ऐसे दो नंबर्स के अंदर ब्रेक करना है जिसके बीच का डिफरेंस आपका वन हो। क्लियर है? सो सेवन एट जा फिफ्टी सिक्स, सत्तर टू छप्पन, सेवन एट जा फिफ्टी सिक्स, इनके बीच का डिफरेंस वन है। तो जब भी बच्चों आपका प्लस का साइन हो ना, जब भी आपका प्लस का साइन हो तो आपका बड़े वाला नंबर आंसर होता है। जब भी आपका माइनस का, देखो हर केस के अंदर यही करना है आप लोगों को, हर केस के अंदर यही करना है, यानी कि ऐसे दो नंबर्स के अंदर ब्रेक करना है जिनके बीच का डिफरेंस वन हो, जिनके बीच का डिफरेंस आपका वन हो, ऐसे दो नंबर्स के अंदर ब्रेक करना है आप लोगों को। तो जब कभी भी गाइज आपका प्लस का साइन हो तो उस केस में आपका बड़ा नंबर आंसर होता है, जब गाइज कभी भी आपका माइनस का साइन हो तो उस केस में आपका छोटा नंबर आंसर होता है। तो आप एक बार बताओगे कि यहां पर कौन सा आंसर होगा? माइनस का केस चल रहा है, माइनस माइनस है, तो यहां पर आपका वन आंसर हो जाएगा।
हेलो हेलो हेलो। तो अब देखते हैं भाई अपना समेशन सीरीज है ना, ठीक है। मतलब अगर आपसे बोल दिया जाए कि भाई फर्स्ट एन नेचुरल नंबर का, अभी बिल्कुल कट हो गया था मेरे वीडियो बिल्कुल ही <laughs> ठीक है। सो समेशन सीरीज हम, हम यहाँ पर अपनी देख रहे हैं। तो अगर देखो मुझसे ये बोला जाए कि भाई फर्स्ट एन नेचुरल नंबर का मुझे सम बताओ, यानी कि फर्स्ट टेन नंबर का मुझे सम बताओ, तो आप कैसे बताओगे? क्या आप एक से दस तक नंबर्स को सम करने लग जाओगे उनका? अगर चलो एक से दस तक आप लोगों ने सम कर भी दिया, अगर मैं आपसे बोलूँ कि बताओ एक से लेकर पचास तक का सम बताओ, तो फिर कैसे करोगे? तो तब दिक्कत हो जाती है ना। तो उस केस के लिए हमें फॉर्मुलेज कुछ ही लर्न करने पड़ते हैं, ओके। तो उस केस को हमने नाम दिया भाई समेशन सीरीज, यानी कि जब आपकी एक फर्स्ट सीरीज से आपसे सम करने के लिए बोल दिया जाए तो वो सम कैसे करेंगे हम। सो, अगर आपसे बोल दिया जाए कि बताओ sum, find the sum of first, find the sum of first n natural number, find the sum of first n natural number, find the sum of first n natural number, तो कैसे करोगे गाइज? ये फॉर्मूला लगा दोगे सिंपल आप लोग, ठीक है। एन नेचुरल नंबर कौन से होते हैं मेरे? One plus two plus three, sorry यहाँ पे कोमा के लगा दिया, थ्री फोर फाइव सिक्स, ये सारे जो भी इनफाइनाइट तक जा रहे हैं मेरे सारे नेचुरल नंबर हैं। अगर आपसे बोल दिया कि भाई बताओ एक से लेके दस तक नेचुरल नंबर का सम बताओ, है ना, दस तक जा रही है, तो आपको क्या करना है, आपने देखा कितने नेचुरल नंबर्स हैं आप लोगों के, तो आप कहोगे सर दस नेचुरल नंबर है, तो आप इस एन की वैल्यू कितनी पुट कर दोगे, टेन पुट कर दोगे, ten into eleven divide by two, two से कैंसिल करोगे टू फाइव से टेन, यानी कि फर्स्ट टेन नेचुरल नंबर का सम मेरा कितना आ जाएगा फिफ्टी फाइव। चाहे तो एक बार करके देख लेना आप लोग, ठीक है। अगर आपसे बोल दिया कि बताओ फर्स्ट नेचुरल नंबर के स्क्वायर का सम बताओ, यानी कि one square plus two square plus three square plus four square, इसी तरीके से इनफाइनाइट तक जा रहा है। अगर नेचुरल नंबर के स्क्वायर का सम बताना है तो आप लोगों को बच्चे ये वाला फॉर्मूला इस्तेमाल करना पड़ेगा, यानी n into n plus one into two n plus one upon six. अगर आपसे एन नेचुरल नंबर के क्यूब का सम पूछ लिया जाए तो क्यूब का होता है बच्चे, जैसे ये आपका two cube, three cube, four cube, five cube, infinite तक जा रहा है। अगर आपके से नेचुरल नंबर के क्यूब का सम पूछ लिया जाए तो आपको ये वाला फॉर्मूला इस्तेमाल कर देना है। सेम फॉर्मूला है, बस आपको यहाँ पर स्क्वायर पुट कर देना है, ठीक है। आपसे पूछ लेता है एग्जाम के अंदर। इसी तरीके से अगर आपसे बोल दिया जाए कि find the sum of first n even natural number, ठीक है, तो आपको क्या करना है, n into n plus one, that's it, बस। इवन नंबर कौन से होते हैं आपके, two plus four plus six plus eight plus ten, इस तरीके से अगर आपसे एन इवन नेचुरल नंबर दे दिया जाए, ठीक है, और आपसे उनका सम पूछ लिया जाए तो आप सीधा ही फॉर्मूला पुट कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल मैंने पूछ लिया कि बताओ first two even natural number का sum, first guys first two even natural number का अगर मैं आप लोगों से सम पूछ लूं, first two even natural number का सम।
तो first two even natural number कौन से होंगे? ये दो। आप देखो इन दोनों का सम कितना आ रहा है? सिक्स। मैं बस आप लोगों को ये फॉर्मूला प्रूव करके दिखा रहा हूँ। तो यहाँ पर आप लोगों ने देखा कितने नेचुरल नंबर हैं, कितने बोले नेचुरल नंबर? टू। तो बस आप टू यहाँ पर पुट कर दीजिए, टू, और ये आपका टू प्लस वन थ्री हो जाएगा, टू थ्री ज़ा सिक्स। ठीक है, जिसमें चीजें प्रूव करके दिखा रहा हूँ आप लोगों को। ओके, अगर आपसे first n odd natural number का सम पूछा जाए, sum of first n odd natural number, तो आप क्या लगा दोगे guys? N square. Okay, odd number कौन से होते हैं मेरे? Three, sorry one three five seven nine, इस तरीके से इनफाइनाइट। ये भी आप प्रूव कर सकते हो। जैसे कि अगर मैं फर्स्ट टू ऑड नंबर का natural, first two odd natural number का सम पूछ लूं आप लोगों से, तो आप क्या बोलोगे sir? First two odd natural number यानी टू का स्क्वायर यानी कि फोर हो जाएगा। चाहे तो आप यहाँ से ही प्रूव कर सकते हो, इन दोनों का सम मेरा फोर आ रहा है। ओके, तो ये फॉर्मूला आप लोग सीधे सीधे यूज कर सकते हो बजाय कैलकुलेशन करने के। ऑलराइट, अब देखो कभी कभार ना आपको इस तरीके से सीरीज भी दे देती है, one two three plus four आपका फिफ्टी तक जाएगा, मतलब एकदम से सीरीज गिरे चढ़ेगी फिर गिरेगी। ठीक है, तो जब तक सीरीज चढ़ती है ना, जिस पीक तक सीरीज मेरी ऊपर बिल्कुल हाईएस्ट ग्रेटर नंबर तक जाता है, उसके बाद गिरने लग जाती है, तो उस ग्रेटर नंबर का मैं क्या कर दूंगा, स्केयर। ठीक है, जैसे कि यहाँ पर वन प्लस टू प्लस फिफ्टी तक गया, फिर आपका दोबारा वन तक आ गया है, तो इसका स्केयर, इसका सम निकालने के लिए क्या करूंगा मैं, सीधा फिफ्टी का स्केयर कर दूंगा। ठीक है, यानी कि ट्वेंटी फाइव हंड्रेड इस पूरी सीरीज का सम हो जाएगा। ओके, अगर फिफ्टी वन तक जाती और नीचे गिरती तो फिर फिफ्टी वन का, फिफ्टी टू तक जाती इस तरीके से। ओके, क्या Averagers Batch हमारा दोस्तों, एक सेकंड मेरी आवाज़ क्लियर है ना, अभी तो दिक्कत हो गई थी इसके अंदर, बट आई थिंक अब clear. Avengers batch guys, gold और प्लेटिनम तो हमारा बंद हो चुका है, ठीक है, सीटें फुल हो गई थी। बाकी एसेंशियल बैच अभी हमारा ज्वाइन है, ओपन है, ट्रिपल नाइन इसकी कॉस्ट है। इसके अंदर आपको मॉक्स मिल जाएंगे, है ना, डाउनलोड डाउनलोड <laughs> बोलना भी नहीं आ रहा, मतलब एक होता है ना कि जुबान से वो चीज़ निकलती नहीं है, डाउनलोडेबल है ना, डाउनलोडेबल फॉर्म में आप लोग मॉक्स डाउनलोड कर सकते हो अपने, है ना, मतलब उसका प्रिंट आउट वगैरह पीडीएफ फॉर्म में भी आप लोग आप लोग अपना मॉक्स निकाल सकते हो यहाँ पर। ठीक है, ई बुक्स मिल जाएंगी, कंप्लीट डाउट सपोर्ट मिल जाएगा हर एक सब्जेक्ट का, मेंटरशिप मिल जाएगी, इंग्लिश और वर्बल के आप लोगों को Lecture मिल जाएंगे। ये सारे नंबर ऑफ मॉक्स हैं गाइज, ये सारे नंबर ऑफ मॉक्स आप लोग देख सकते हो। बाकी educaptain की जो एप्लीकेशन है प्ले स्टोर पर, वहाँ वो आप लोग डाउनलोड कर सकते हो अगर आपको इस कोर्स के अंदर एनरोल करना है। अब देखो मैं कंपैरिजन ऑफ फ्रैक्शन की बात करता हूं। अगर मुझे फ्रैक्शन कंपैरिजन करने, कंपेयर करने के लिए आ जाए, जो कि एग्जाम के अंदर आते हैं, बट बच्चे फंस जाते हैं इस क्वेश्चन क्वेश्चन के अंदर कि भाई फ्रैक्शन किस तरीके से कंपेयर करूं, तो वो मैं आप लोगों को दो तरीके हैं यहाँ पर फ्रैक्शन कंपेयर करने के। एक आपका क्रॉस मल्टीप्लीकेशन, एक आपका जस्ट अप्रोक्सीमेट इट। दोनों मैं आप लोगों को सिखाता हूँ दोनों किस तरीके से करना है। ठीक है, फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे मेरा वन अपॉइंट टू है और ये मेरे पास वन अपॉइंट फाइव है। अब मुझे बताना है कि भाई इन दोनों में से कौन सा बड़ा है। ओके, इन दोनों में से कौन सा बड़ा है ये मुझे यहाँ पर बताना है। तो मैं क्या करूंगा, फर्स्ट मेथड में बता रहा हूं, क्रॉस मल्टीप्लाई।
क्रॉस मल्टीप्लाई करके देख लो दोस्तों। तो फाइव को मैंने वन से मल्टीप्लाई करा, मेरा यहाँ पर फाइव आ गया। टू को मैंने यहाँ पर वन से मल्टीप्लाई टू आ गया। तो न्यूमीटर में जो बड़ा आया नंबर वो मेरा फ्रैक्शन बड़ा होगा। न्यूमीटर में मेरा फाइव बड़ा आया है, टू छोटा आया, यानी कि ये मेरा वन अपॉइंट टू बड़ा होगा। ओके, बात समझ आई? ये है मेरा क्रॉस मल्टीप्लीकेशन। जस्ट अप्रोक्सीमेटेड क्या होता है भाई? Just approximate one upon two, one upon five है। इसको मैं कर लूंगा डिवाइड। वन को मैंने टू से डिवाइड किया, जीरो पॉइंट फाइव हो रहा। वन को मैंने फाइव से डिवाइड करा, जीरो पॉइंट टू आया। तो जीरो पॉइंट फाइव बड़ा होता है, जीरो पॉइंट टू बड़ा होता है, तो सिर्फ जीरो पॉइंट फाइव बड़ा होता है। क्लियर है? तो आप अप्रोक्सीमेट से भी कर सकते हो। उम्मीद करता हूँ दोनों तरीके आप लोगों को समझ आ गए होंगे कि फ्रैक्शन को किस तरीके से मैंने कंपेयर करना है। एक छोटी सी चीज मैं आप लोगों को और यहाँ पर बताऊंगा भाई कि डिनोमिनेटर में नंबर छोटा होता है ना तो ओवरऑल नंबर मेरा बड़ा होता है। डिनोमिनेटर में नंबर मेरा बड़ा हुआ तो ओवरऑल नंबर मेरा छोटा होता है। एग्जाम्पल देख लो, यही वाला एग्जाम्पल देख लो आप लोग। यहाँ पर मेरा वन अपॉइंट टू है, ये मेरा वन अपॉइंट फाइव है। अभी आपको पता चला है कि भाई ये वाला नंबर मेरा बड़ा है इस वाले नंबर से। अभी हमने जब थोड़ी देर पहले ही तो देखा भाई वन अपॉइंट टू मेरा वन अपॉइंट फाइव से बड़ा है, ये हमने देखा है। तो एक चीज नोट करो कि डिनोमिनेटर में अगर नंबर मेरा छोटा हुआ गाइज तो नंबर मेरा बड़ा होगा, ओवरऑल ओवरऑल फ्रैक्शन मेरा बड़ा होगा। अगर डिनोमिनेटर में नंबर मेरा बड़ा हुआ तो ओवरऑल फ्रैक्शन मेरा छोटा होगा। ये बस बात आप लोग ध्यान में रखना, बिकॉज कैलकुलेशन में बहुत ज्यादा काम आएगी, आप लोगों की कैलकुलेशन बचाएगी ये, ठीक है। डिनोमिनेटर में नंबर छोटा हुआ तो ओवरऑल फ्रैक्शन बड़ा होता है, डिनोमिनेटर में नंबर बड़ा हुआ तो ओवरऑल फ्रैक्शन छोटा होता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अब देखो मेरे पास यहाँ पर क्वेश्चन है, मुझे बताना है कि भाई इन दोनों स्टेटमेंट में से कौन सी स्टेटमेंट मेरी सही है। और बच्चों को देख के हो गई हो जाती है हवा खराब की सर इतना ऐसे कैसे, मतलब क्या दिक्कत है ये, क्या करें हम। ओके, वैसे क्वेश्चन में कुछ है नहीं है, मात्र एक मिनट का क्वेश्चन है आप लोगों का, ठीक है। तो आपको कुछ नहीं करना, बस आपको स्टेटमेंट बताने की भाई कौन सी स्टेटमेंट मेरी ट्रू है। मींस मुझे यहाँ पर बताना है कौन सा फ्रैक्शन मेरा बड़ा छोटा है। अगर बड़े छोटे असेंडिंग ऑर्डर डिसेंडिंग ऑर्डर के अकॉर्डिंग ही ये लगे हुए हैं तो दोनों स्टेटमेंट मेरी ट्रू है। अगर असेंडिंग ऑर्डर डिसेंडिंग ऑर्डर के अकॉर्डिंग नहीं लगे तो स्टेटमेंट मेरी रॉन्ग हो जाएगी, फॉल्स हो जाएगी। तो बस चेक करते हैं। तो भाई पहली स्टेटमेंट अगर मैं देखता हूं तो मुझे बता रखा है कि ये जो सेकंड फ्रैक्शन है ये फर्स्ट फ्रैक्शन से बड़ा है। ओके, तो मैं क्या कर रहा हूं, मैं क्रॉस मल्टीप्लीकेशन से यहाँ पे करके देखता हूँ, ठीक है। तो 91 को मैंने 3 से मल्टीप्लाई किया तो नाइन थ्री से ट्वेंटी सेवन और थ्री वन ज़ा थ्री, यहाँ पर मेरा टू सेवेंटी थ्री आया है। और इस सेवन को मैं फाइव से मल्टीप्लाई करूंगा, सेवन फाइव से थर्टी फाइव और फाइव, तो थ्री फिफ्टी फाइव आ रहा है, थ्री फिफ्टी फाइव आ रहा है, यानी गाइज ये वाला फ्रैक्शन मेरा इससे बड़ा है, यानी कि सही दे रखा है। थ्री फिफ्टी फाइव मेरा इससे बड़ा है, मीन्स मुझे सही दे रखा है। अब मैं चेक करूंगा दूसरा, इससे मैं चेक करता हूं। तो नाइन को जब मैंने फाइव से मल्टीप्लाई किया तो नाइन फाइव ज़ा फोर्टी फाइव एंड नाइन फाइव ज़ा फोर्टी फाइव, फोर नाइन्टी फाइव आ रहा है मेरा यहाँ पर। ओके, एंड अब नाइन्टी वन को मैं फाइव सेवन से मल्टीप्लाई करूंगा, नाइन सेवन ज़ा सिक्सटी थ्री, है ना, वो सेवन वन सेवन, यानी कि ये भी मेरा बड़ा है, यानी कि मुझे सही दे रखा है ना। मैंने इन दोनों रेड कलर के अंदर देखो, मैंने इन दोनों के अंदर कंपेयर किया, मेरा यहाँ पे न्यूमीटर बढ़ा रहा है, मींस ये वाला फ्रैक्शन बड़ा है। मैंने इन दोनों के अंदर कंपेयर किया, मेरा न्यूमीटर यहाँ पर बढ़ा रहा है, यानी कि ये वाला फ्रैक्शन बढ़ा है, मींस मुझे वो सही दे रखा है, यानी कि स्टेटमेंट मेरी ट्रू हो गई। बात समझ आई आप लोगों को? इस तरीके से हम यहाँ पर कंपेयर कर सकते हैं। ओके ठीक है ना, हाँ साउंड ठीक है मेरा। अब देखो यहाँ पर ना अगर मैं 11 को 157 से मल्टीप्लाई करना पड़ जाएगा मेरा, 12 से 135 को मल्टीप्लाई करना पड़ जाएगा, मतलब ऑनेस्टली सेइंग आप लोग कर सकते हो। ये जो यहाँ पर मैंने अभी आपको क्रॉस मल्टीप्लाई बताया, ये चीज आप लोग कर सकते हो, बट इस केस के अंदर मैं आप लोगों को जब थोड़े बड़े बड़े नंबर आ जाए ना, जब थोड़े बड़े बड़े नंबर आ जाए तो मैं इस केस के अंदर आप बोलूंगा कि आप अप्रोक्सीमेट कर लो, ठीक है, अप्रोक्सीमेट कर लो आप लोग। जैसे कि अगर मैं 11 को 135 से डिवाइड करूंगा, 135 को 11 से डिवाइड करता हूं, तो 135 को मैंने 11 से डिवाइड किया गाइस, तो यहाँ पर मेरा आएगा 11 वन जा 11, ठीक है, और 11 टू ज़ा 22, 12 पॉइंट समथिंग आएगा मेरे पास यहाँ पर, 12 पॉइंट समथिंग आएगा, ठीक है। अब मैं यहाँ पर डिवाइड करता हूँ, 157 को 12 से डिवाइड करता हूँ, ट्वेल्व वन ज़ा ट्वेल्व, ट्वेल्व थ्री ज़ा थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स आ रहा है, यानी कि 1 आ रहा है, मीन्स थर्टी सिक्स, थर्टीन पॉइंट जीरो समथिंग यहाँ पर मेरा आएगा, थर्टीन पॉइंट जीरो समथिंग मेरा यहाँ पर आएगा। अब मैं यहाँ पर डिवाइड करता हूँ, थर्टीन वन ज़ा थर्टीन हो जाएगा, पाँच इक्यावन। अब देखो 51 आ रहा है, थर्टीन फोर ज़ा फिफ्टी टू आ रहा है, यानी कि 52 से थोड़ा छोटा, यानी फोर्टीन पॉइंट फोर्टीन से थोड़ा सा छोटा हो जाएगा। ये देखो 13 से बड़ा है और ये मेरा 14 से छोटा है। वैसे देखो अगर आप प्रॉपर डिवाइड करोगे तो यहाँ पे 13 पॉइंट समथिंग मेरा आएगा, है ना, बड़ा नंबर आएगा 13 पॉइंट, यहाँ पे 13.0 है, बट यहाँ पे मेरा आ जाएगा, अ, 13.3 पॉइंट समथिंग मेरा करके आएगा। बट मुझे पता है भाई 51 मेरा 52 से छोटा ही होता है, तो थ-, 14 से मैंने थोड़ा सा छोटा मैंने कर दिया, है ना, जस्ट समझाने के लिए। ओके, बाकी कैलकुलेशन आप अपने अकॉर्डिंग भी कर सकते हो, मैं जस्ट, अ, यहाँ पर अपने अकॉर्डिंग चीजें आप लोगों को समझाने के लिए कोशिश कर रहा हूँ। तो आप देख पा रहे हो कि भाई डिनोमिनेटर में सबसे छोटा यहाँ पर है, तो ओवरऑल सबसे बड़ा फ्रैक्शन मेरा ये होगा। डिनोमिनेटर में सबसे बड़ा यहाँ पर है तो ओवरऑल सबसे फ्रैक्शन, सबसे छोटा फ्रैक्शन मेरा ये होगा, ठीक है, यानी कि ये इससे बड़ा होना चाहिए, इससे बड़ा होना चाहिए। क्या सही दे रखा है? बिल्कुल सही दे रखा है, यानी कि दोनों स्टेटमेंट मेरी ट्रू हो जाएंगी, बोथ 1 एंड 2। क्लियर है? उम्मीद करता हूं आप लोगों को फ्रैक्शन में कंपैरिजन करना समझ आया होगा ना, ठीक है। आप लोग क्रॉस मल्टीप्लाई करके भी कर सकते थे, ठीक है, बट मुझे यहाँ पे अप्रोक्सीमेट वगैरह भी सिखाना था आप लोगों को। अब आते हैं अपने बोर्ड मास पर, ठीक है। बोर्ड मास गाइस, बोर्ड मास, बच्चे क्वेश्चन सोल्व करते तो हैं पर बोर्ड मास के रूल को भूल जाते हैं ना, इस रूल को भूल के सोल्व करते हैं। वाओ <laughs> simplification क्वेश्चन को, बोर्ड मास को, इस रूल को भूल के सोल्व करते हो आप लोग।
देखो बोर्ड मास का मतलब होता है जब भी आप इस तरीके से क्वेश्चन करने जा रहे हो ना, इस तरीके से, सॉरी, इस तरीके से आप जब भी क्वेश्चन करने जा रहे हो तो आप लोगों को इस रूल का, इस रूल को फॉलो करना होता है। अब इस रूल का मतलब क्या है, ब्रैकेट गए, B for bracket, B for bracket, O for off, D stand for divide guys, M for multiplication, A for addition, S for subtraction. ठीक है, मींस जब भी आपको एक Simplification और क्वेश्चन दिखता है, ओके, जब भी आपका एक सोल्व करने वाला प्लस माइनस जिसके बीच में हो, डिवाइड के साइन, सब सारे साइंस मिक्स हो, तो उसके अंदर आपको करना क्या होता है, सबसे पहले गाइज आपको ब्रैकेट सोल्व करना होता है, उसके बाद आपको ऑफ सोल्व करने होते हैं, उसके बाद डिवाइड सोल्व करना होता है, उसके बाद मल्टीप्लीकेशन, उसके बाद एडिशन, देन उसके बाद सब्सट्रैक्शन। क्लियर है? ये सारी चीजें उसके बाद सोल्व करनी होती है, मतलब लाइन वाइज सोल्व करनी होती है। अगर मैं ब्रैकेट की बात करूं तो ब्रैकेट कुछ इस तरीके से होता है, ये सबसे बड़ा वाला ब्रैकेट होता है, फिर ये छोटा करली ब्रैकेट, फिर ये वाला ब्रैकेट, और सबसे छोटा होता है आपका विनिकुलम। विनिकुलम मतलब ये ब्रैकेट सारे सोल्व एक जैसे एक तरीके से होते हैं, बट जो सबसे छोटा ब्रैकेट होता है वो सबसे पहले सोल्व होता है। यानी कि अगर ये सारे ब्रैकेट एक जगह यूज हो गए तो ये सबसे पहले सोल्व होगा, उसके बाद ये होगा, उसके बाद ये होगा, उसके बाद ये होगा गाइस। क्लियर है? ठीक है, इस ब्रैकेट को जनरली भूल जाते हैं, इसको हम विनिकुलम कहते हैं। ये आपका इस तरीके से लिखा होता है, जैसे माइनस थ्री है ना, तो इस तरीके से यहाँ पे लिखा होगा, इंटू फोर, इस तरीके से यहाँ पे लिखा होगा। तो ये ब्रैकेट होता है हमारा, ठीक है। जनरली लोग इसको भूल जाते हैं, विनिकुलम। ओके, सब करते हैं अपने क्वेश्चन। तो एक अपना Simplification का बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन है ये, ठीक है। अंडर रूट फोर प्लस, आपको पता ही मेरा ट्वेल्व का स्केयर होता है ना, तो ट्वेल्व का स्केयर होता है, स्केयर से रूट कैंसिल हो जाएगा तो यहाँ पर आ जाएगा आपका ट्वेल्व। अब यहाँ पे सोल्व कर लीजिए, अंडर रूट आपका सिक्सटीन आ जाएगा, सिक्सटीन आपका बेटा फोर का स्केयर होता है ना, फोर स्केयर होता है, तो स्केयर से इस रूट कैंसिल हो जाएगा तो आपका आंसर आ गया फोर। ठीक है, अब ये मत पूछना सर ये स्केयर से रूट कैंसिल हो गया, बिकॉज देखो रूट का मतलब होता है पावर वन अपॉइंट टू, ठीक है। तो ये आपका फोर स्केयर है, ये पावर मेरी वन अपॉइंट टू हो गई, तो टू से टू कैंसिल हो गया, फोर मेरा आंसर। ठीक है, खिचड़ी नहीं पका दी मैंने कुछ ज़्यादा। <laughs> आगे बढ़ते हैं, ये वाला क्वेश्चन देखो आप। <clears throat> ओके, तो मैं एक बार ना लिख लेता हूँ यहाँ पर साइड में, थोड़ा लिख लेते हैं इसको। 4.5 माइनस 3.2 divide by 0.8 into five plus three into four divide by six, ये मुझे यहाँ पर सोल्व करना है। ओके, सो मैंने अभी आप लोगों को बताया था भाई बोर्ड मास का रूल अप्लाई करना है, एक बार खुद से सोल्व करके देखिएगा। और देखो बोर्ड मास जब भी आप सोल्व करने बैठो ना, इसके अंदर जल्दबाजी बिल्कुल नहीं करनी है, ठीक है। मैं हमेशा आप लोगों को एक चीज़ बताता हूँ कि भाई आ, कैसे टाइम वगैरह बचाया जाए, मैं आप लोगों को सिखाता हूँ। बट Simplification के अंदर सिली मिस्टेक बहुत ज़्यादा होती है, इसलिए आराम से करो यार। अगर एक मिनट भी इस क्वेश्चन को सोल्व करने में लग रहा है तो लगा लो, बट सिली मिस्टेक नहीं होनी चाहिए ना। आता हुआ क्वेश्चन बच्चे गलत करते हैं, सिली मिस्टेक सबसे ज़्यादा Simplification के अंदर ही करते हैं लोग। सोल्व कर लोगे और आप फिर आंसर नहीं आएगा, फिर उसको सोल्व करोगे तो फिर वो दो मिनट तक चले जाते हैं, दो तीन मिनट लग जाते हैं जब मल्टीपल टाइम उसको सोल्व कर लो करते हो। तो एक बार ही सोल्व करो बट वन गो के अंदर निकाल दो आप लोग, ठीक है। इसलिए आराम आराम से सोल्व करो। तो आराम आराम से सोल्व करना है। सबसे पहले हम क्या करेंगे, ब्रैकेट। तो सबसे पहले हम ब्रैकेट सोल्व करेंगे। ब्रैकेट के अंदर भी बच्चे क्या दिख रहा है आप लोगों को, डिवाइड। डिवाइड पहले सोल्व होता है, यानी कि 3.2 के डिवाइड में आ जाएगा मेरा 0.8, एट फोर द थर्टी टू हो गया, फोर फाइव द ट्वेंटी, तो ट्वेंटी आ जाएगा मेरा यहाँ पर। ब्रैकेट मैंने सोल्व कर लिया, माइनस फोर पॉइंट फाइव, ठीक है। यहाँ पर आपको पता है भाई डिवाइड मेरा पहले सोल्व हो जाएगा, यानी फोर के डिवाइड में मेरा सिक्स आ जाएगा, ठीक है। सो फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व, <clears throat> ये आ गया मेरे पास। अब मैं आपको एक चीज बताता हूं, देखो सबके अंदर सीक्वेंस फॉलो कर लो, पर एडिशन और मल्टीप्लीके एडिशन और सब्सट्रैक्शन में ना आप कुछ भी पहले सोल्व कर लो फर्क नहीं पड़ता। जब भी आपका एडिशन और सब्सट्रैक्शन बचता है ना, कुछ भी पहले सोल्व कर लो फर्क नहीं पड़ता आप लोगों का, ठीक है। ये बस बना दिया है कि एडिशन पहले सोल्व करो, सब्सट्रैक्शन पहले सोल्व करो, बट इन दोनों में से कुछ भी पहले सोल्व कर लो ना, फर्क नहीं पड़ेगा आप लोगों का, ओके। अब देखो कायदे से मुझे एडिशन एडिशन से पहले सोल्व करनी चाहिए, है ना। Four four point five plus two मेरा सिक्स पॉइंट फाइव हो जाएगा, बट मैं कुछ भी सोल्व कर लूँ मुझे फर्क नहीं पड़ेगा। अब यहाँ पर ये मेरा माइनस का एटीन हो गया, फोर पॉइंट फाइव है, ठीक है। पूरे पाँच माइनस कर दो, फोर पॉइंट फाइव मेरे से माइनस नहीं होता, बट मैं पूरे पाँच माइनस कर दूंगा, पूरे फाइव माइनस करोगे थर्टीन आ गया, बट मैंने पॉइंट फाइव कम ज़्यादा माइनस कर दिया ना, तो इसलिए ऐड कर दूंगा, तो मेरा माइनस थर्टीन पॉइंट फाइव आंसर है, ठीक है। Minus thirteen point five option A आपका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्लियर है गाइज, उम्मीद करता हूँ समझ आया होगा। आगे बढ़ते हैं। अब ये वाला क्वेश्चन देखो आप लोग, मैं जस्ट लिख देता हूँ यहाँ पर साइड में, थोड़ा छोटा छोटा लिखा हुआ है वहां पर। तो 87, एक बार वीडियो पॉज करके ना खुद ट्राई करिएगा। Plus two point five, two upon five of one one five, twenty five minus two upon three multiply forty five of two divide by nineteen minus four, ये मुझे यहां पर सोल्व करना है।
ओके, सो अगेन बोर्ड मास का रूल मैं आप लोगों को थोड़ा ध्यान दिलाना चाहूँगा, बोर्ड मास, ठीक है। तो पहले न्यूमीटर में सोल्व कर लेते हैं। ब्रैकेट तो कहीं दिख ही नहीं रहा है, बट आपको दिख रहा है यहाँ पर ऑफ। ऑफ पहले सोल्व होगा, है ना। ऑफ का मतलब कुछ नहीं होता, बस मल्टीप्लाई ही होता है ऑफ का मतलब, है ना, मल्टीप्लाई करते हैं। तो फाइव को इसे कैंसिल करो, ट्वेंटी थ्री फाइव ज़ा एक सौ पंद्रह होता है, ठीक है। ट्वेंटी थ्री टू ज़ा छियालीस, और इन दोनों को मैं ऐड करके लिख दूंगा, फोर्टी सिक्स एंड एटी सेवन, आठ चार बारह और सात छः तेरह, वन थर्टी थ्री हो गया आप लोगों का। अब अपॉन वाला नंबर हम सोल्व करते हैं, डिनोमीटर में सोल्व करेंगे। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, ब्रैकेट सोल्व, ठीक है। ब्रैकेट के अंदर भी ऑफ है यहाँ पर, तो ऑफ सोल्व करो, नाइन्टी हो गया। डिवाइड में पूरा नंबर आ जाएगा ब्रैकेट वाला, ठीक है, ब्रैकेट वाला पूरा नंबर आ गया आपके डिवाइड में, नाइनटीन माइनस फोर, ओके। तो यहाँ पर आ जाएगा पंद्रह, फिफ्टीन सिक्स नाइन्टी होता है। तो ये पूरा ब्रैकेट मैंने सोल्व कर लिया गाइस, ये पूरा ब्रैकेट मैंने सोल्व कर लिया, मेरा सिक्स आया, ओके। पूरा करली ब्रैकेट मैंने सोल्व कर लिया है, मेरे पास यहाँ पर आया सिक्स, ठीक है। ये मेरा मल्टीप्लाई में सिक्स आ गया है, ओके। अब ये मैंने उठा के जैसे यहाँ पे लिख दिया, कंफ्यूज मत होना कि सर यहाँ भी सिक्स है यहाँ भी सिक्स है, ये उठा के मैंने यहाँ लिख दिया, ओके। थ्री टू ज़ा सिक्स हो गया, टू टू ज़ा four, twenty five minus twenty four आपका ट्वेंटी वन हो जाएगा, ओके। कैंसिल कर लो, सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन हो जाएगा, नाइनटीन सेवन ज़ा वन हंड्रेड थर्टी थ्री होता है, नाइनटीन अपॉन थ्री आ जाएगा, थ्री सिक्स ज़ा eighteen, one upon three, six is to one upon three is your answer, option B guys correct हो जाएगा। क्लियर है, option B is my answer. उम्मीद करता हूँ आप लोगों को क्लियर हुआ होगा, ठीक है। Lecture हमारा सही जा रहा है, अभी थोड़ी गड़बड़ हो गई थी। अभी वाला क्वेश्चन आपका होमवर्क में है भाई, होमवर्क में इसका आंसर जरूर करके दिखाइएगा आप लोग, ठीक है। ओके, तो इस क्वेश्चन को सोल्व करते हैं। एक बार वीडियो ट्राई करिएगा, फिर मैं आप लोगों को बताऊंगा आपने क्या गलती करी है यहाँ पर, है ना। मुझे पता है जनरली बच्चे गलती करेंगे यहाँ पर, कि एक बार मैं यहाँ पर लिख के दिखाता हूँ आप लोगों को। ये क्वेश्चन है मेरे पास कुछ इस तरीके से कि this is sixteen square plus twenty six square thirty six square upon eight square plus thirteen square plus eighteen square. ये मेरे पास क्वेश्चन है। तो आपको ऊपर नीचे सेम बनाना है ना, तो आप क्या करोगे यहाँ पर ना टू कॉमन ले लोगे, टू कॉमन ले लोगे और ऊपर नीचे सेम बन जाएगा, आपको लोग कैंसिल कर दोगे और आपका आंसर हो जाएगा, क्वेश्चन हो जाएगा गलत, ठीक है। खैर रूट टू तो यहाँ पे दे भी नहीं रखा, क्वेश्चन हो जाएगा गलत। अब मैं बताता हूँ आपने गलती क्या करी। देखो <clears throat> स्क्वायर का मतलब क्या है, है ना, आपने स्क्वायर का मतलब क्या है ये बताओ मुझे। सिक्सटीन स्क्वायर लिखा है, है ना, सिक्सटीन स्क्वायर लिखा है, स्क्वायर का मतलब क्या है भाई? सिक्सटीन स्क्वायर मतलब सिक्सटीन इंटू सिक्सटीन। और आप कह रहे हो सर मैंने इसमें से टू कॉमन लिया है, चलो जी टू कॉमन ले लो, तो यहां पर आपका एट बचेगा, यहां पर आपका सिक्सटीन बचेगा। आपने टू कॉमन ले लिया, टू कॉमन ले लिया आपने ए, अब आपका एट इंटू सिक्सटीन बचा है, एट स्क्वायर तो बचा ही नहीं आप लोगों का, क्लियर है। मीन्स स्क्वायर के अंदर से नंबर भी स्क्वायर की फॉर्म में ही कॉमन निकलना चाहिए, क्यूब के अंदर से नंबर भी क्यूब के फॉर्म में ही कॉमन निकलना चाहिए। मीन्स मैं यहाँ से अगर मुझे ऊपर नीचे सेम बनाना है ना, यानी कि मुझे ऊपर भी एट स्क्वायर बनाना है गाइज, अगर मुझे यहाँ पर भी एट स्क्वायर बनाना है तो मुझे दो बार कॉमन टू कॉमन लेना पड़ेगा, टू टू टाइम्स मुझे कॉमन लेना पड़ेगा। मीन्स मुझे यहाँ से भी टू कॉमन लेना पड़ेगा दोस्तों। तो यहाँ पर मेरा एट इंटू एट हो जाएगा और मेरा टू इंटू टू यानी टू स्क्वायर हो जाएगा, क्लियर है। अब देखो यहाँ पर मेरा एट स्क्वायर हो गया, यानी कि ऊपर नीचे मेरा सेम हो गया। बात आई समझ आप लोगों को, क्लियर है। सो बस यही चीज मुझे यहाँ पर करनी है। अब देखो यहाँ से आप टू स्क्वायर कॉमन लेंगे, यहाँ से भी टू स्क्वायर कॉमन ले लेंगे, यहाँ पे भी टू स्क्वायर कॉमन ले लेंगे, तो टू स्क्वायर यहाँ पर कॉमन आ जाएगा। ये हो जाएगा मेरा eight square, thirteen square, eighteen square, ठीक है, अपॉन में eight square plus thirteen square plus eighteen square, ठीक है। ये कैंसिल हो गया आप लोगों का, ऊपर नीचे सेम था। अब आपका आ जाएगा under root two square, square से रूट कैंसिल हो गया, आंसर इज टू। उम्मीद करता हूं समझ आया होगा, ऑप्शन बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्लियर है गाइज, ठीक है। जहां पर बच्चे गलती करते हैं वो चीज मैंने आप लोगों को समझा दिया है। अब देखो कुछ बेसिक फॉर्मूलाज होते हैं भाई, कुछ बेसिक चीजें हैं और ये चीजें समझनी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, बिकॉज नंबर की थोड़ी अंडरस्टैंडिंग मिलती है। बच्चे क्वेश्चन करने लग जाते हैं बट नंबर्स की नॉलेज नहीं होती कि एक्चुअल में अगर किसी टू की पावर जीरो है तो वो मेरा बनेगा क्या, है ना। अगर टू की पावर माइनस टू है तो वो मेरा बनेगा क्या, वो नंबर होता क्या है, ये पावर्स की नॉलेज नहीं है, ठीक है। तो पावर की थोड़ी यहाँ पर नॉलेज लेते हैं। जैसे ए की पावर जीरो लिखा है ना तो वो मेरा नंबर होता है, यानी किसी भी नंबर का या किसी भी वेरिएबल का पावर अगर मेरी जीरो हुई ना तो वो नंबर मेरा वन होता है। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं टू की पावर जीरो करता हूँ तो ये मेरा वन हो जाएगा, फाइव की पावर जीरो करता हूँ तो वन हो जाएगा, टेन की पावर जीरो करता हूँ तो गाइस ये भी मेरा वन हो जाएगा। यानी किसी भी नंबर की पावर अगर मैं जीरो करता हूँ तो वो मेरा वन बनता है। एंड अगर किसी भी नंबर की पावर अगर मैं वन करता हूं तो वो मेरा एज इट इज वही नंबर रहता है। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं फाइव की पावर वन करता हूं तो ये मेरा फाइव हो जाएगा, सिक्स की पावर वन करता हूं तो ये मेरा सिक्स हो जाएगा, सेवन टू दी पावर वन करता हूं तो this is seven, eight to the power one करता हूं तो दिस इज एट। यानी कि किसी भी नंबर की अगर पावर वन करता हूं तो वो मेरा एज इट इज वही नंबर रहेगा। ओके, अगर पावर मेरी माइनस में है तो मीन्स वो नंबर मेरा फ्रैक्शन के अंदर है। ओके, फॉर एग्जाम्पल जैसे कि two to the power minus two है तो इसका मतलब ये मेरा two one upon two square है, ठीक है, इसका मतलब ये होता है। ओके, अगर मेरा पावर अपॉन में है इसका मतलब ये रूट वाला नंबर है, ये तो जस्ट थोड़ी देर पहले मैंने आप लोगों को बता दिया। ओके, तो ये चीजों की अगर अंडरस्टैंडिंग होगी तो क्वेश्चन आप लोग कर पाओगे। अब देखो अगर मेरा बेस सेम है गाइज, <coughs> अगर नंबर्स का बेस सेम है, अगर बेस सेम है तो पावर मेरी ऐड हो जाती है, अगर बेस सेम है तो पावर ऐड हो जाती है। जैसे कि यहाँ पे a to the power m into a to the power n है तो पावर यहाँ पर मेरी ऐड हो गई। For example two into five, two to the power five, two into sorry two to the power six, तो ये मेरा हो जाएगा टू टू दी पावर इलेवन, ठीक है। ये चीज यहाँ पर क्लियर है, यानी कि बेस सेम है तो पावर मेरी ऐड हो जाती है। ओके, अगर बेस सेम है और नंबर मेरे डिवाइड में है तो पावर माइनस हो जाएगी। बेस सेम है नंबर मल्टीप्लाई में तो पावर ऐड हो जाएँगी। बेस सेम है नंबर मेरे डिवाइड में तो पावर माइनस में हो जाएँगी। For example two to the power four divide by two square है तो ये मेरा हो जाएगा two to the power four minus two, तो मेरा टू स्केयर आ जाएगा, ठीक है। बेस सेम है, बेस सेम है और नंबर मेरे डिवाइड में है तो पावर माइनस हो जाएगी। बेस सेम है नंबर मल्टीप्लाई में तो पावर ऐड हो जाएगी। अब देखो इस क्वेश्चन, इस चीज के अंदर बच्चे बहुत ज्यादा दिक्कत खाते हैं, ठीक है, ब्रैकेट और विदाउट ब्रैकेट। देखो जब भी आपका पावर ब्रैकेट के बाहर हो, जैसे कि a to the power m into n है, तो आप क्या करो, पावर्स को मल्टीप्लाई कर दो, ओके। बट जब भी आपका पावर के ऊपर पावर है तो इसका मतलब होता है बच्चे कि ये जो m है ना मेरा n टाइम्स है। मैं आप लोगों को इसको क्लियर करके दिखाता हूँ इसका एक्चुअल मीनिंग क्या होता है। जैसे कि यहां पर मेरा लिखा है two to the power four to the power two, तो इसको अगर मैं सोल्व करूंगा ना तो ये मेरा हो जाएगा two to the power four to ज़ा एट। बट अगर मेरा two to the power four to the power two है तो इसका मतलब है कि जो मेरा टू की पावर फोर है ना वो टू पाई लिखा है, यानी फोर इंटू फोर, ओके। तो इसका मतलब हो जाएगा मेरा फोर फोर जा सिक्सटीन, ठीक है। फर्क है इन दोनों के बीच में, ओके। तो ये उम्मीद करता हूँ ये दोनों चीज़ समझ आ गई होंगी। अब देखो कोई नंबर ब्रैकेट में और पावर एन है तो पावर अलग अलग हो जाती है, इन पे अलग अलग नंबर पे आ जाती है। उम्मीद करता हूँ क्लियर हुआ होगा आप लोगों का। अब यहाँ पे देखते हैं हम अपना, देखो अलजेब्रा के अंदर हम ये फॉर्मूला पढ़ेंगे। अगर आप इस 108 को ए लिखते हो, अगर ये आपका 108 ए है, ठीक है ना, तो आप देखोगे यहाँ पर ए है, ये भी ए है आपका, ये भी ए है, और आप 92 को बी लिखते हो तो आप ये देखोगे b into b into b है, और यहाँ पर आपका ए स्क्वायर हो जाएगा, ये भी आपका बी स्क्वायर है, यहाँ पर आपका ए बी हो गया। तो ऊपर एक चीज आप नोट कर पा रहे हो कि भाई ये मेरा ए क्यूब लिखा है माइनस बी क्यूब लिखा है, ये मेरा ए स्क्वायर है प्लस बी स्क्वायर है प्लस ए बी है। तो अलजेब्रा के अंदर ना आप एक फॉर्मूला पढ़ोगे, क्या होता है वो फॉर्मूला कि आपका a cube minus b cube is equals to होता है a minus b bracket a square plus b square plus a b. Okay, ये मेरा फॉर्मूला होता है a cube minus b cube is equals to a minus b bracket a square plus b square plus a b. Okay, तो अब आपको पता है भाई ये मेरा a cube minus b cube का फॉर्मूला ये होता है, तो इसको मैं जरा ओपन कर लेता हूं, यानी कि a cube minus b cube की जगह मैं लिख सकता हूं दोस्तों a minus b bracket a square plus b square plus a b, and upon में लिख दूंगा मैं a square plus b square plus a b. Okay.
बस आप लोग देख पा रहे हो कि भाई ऊपर नीचे मेरा सेम चीज़ है तो यहाँ पर कैंसिल हो जाएगा, मेरे पास बचेगा ए माइनस बी। ठीक है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जाता है आप लोगों का। तो ए कितना था भाई? 108 था दोस्तों। और अगर मैं बी की बात करता हूँ तो बी मेरा 92 था। 16 मेरा यहाँ पर आंसर है। 108 में से अगर मैं 92 कैंसिल कर दूंगा तो ऑप्शन सी यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्लियर है गाइस? उम्मीद करता हूँ आप लोगों को समझ आया होगा। अब आगे बढ़ते हैं। ये आपका जो अभी मैंने क्वेश्चंस करवाया था ना क्यूब के ऊपर, ये काफ़ी एग्जाम्स के अंदर पूछा गया है। ओके, और CUET के अंदर तो ज़्यादा ही पूछा गया है ये। अब यहाँ पे देखो, अगर मैं बस 275 को ए लिखता हूँ तो ये मेरा ए स्क्वायर हो जाएगा, इसको मैं बी स्क्वायर लिख दूंगा और यहाँ पर मेरा ए बी है, सॉरी ए प्लस बी। तो अलजेब्रा के अंदर एक फॉर्मूला पढ़ोगे आप लोग कि A square minus B square होता है दोस्तों A plus B into A minus B, ये मेरा अलजेब्रा के अंदर फॉर्मूला होता है। ओके, तो आपका यहाँ पर ऊपर लिखा गया है भाई A square minus B square और अपॉन में आपका ए प्लस बी लिखा हुआ है, तो इसको जस्ट ओपन कर लीजिए आप लोग। A square minus B square इसको ओपन करोगे A plus B into A minus B, sorry upon में ए प्लस बी है आप लोगों का, तो ए प्लस बी से ए प्लस बी कैंसिल हो जाएगा आप लोगों का, तो यहाँ पर आप लोगों के बचा है ए माइनस बी ओनली। तो ए क्या है यहाँ पर 275, बी है आपका 175। आंसर इज 275 में से 175 कैंसिल कर दोगे 100 आ गया आप लोगों का ऑप्शन ए। ठीक है, तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी आप लोगों का। ठीक है, ज़्यादा बार पूछा गया क्वेश्चन है तो ये मैंने इसलिए करवा दिया आप लोगों को। ओके, सो उम्मीद करता हूँ क्लियर हुआ होगा आप लोगों को। आगे बढ़ते हैं। अब देखो अपना लास्ट कंसेप्ट बचा है ये अपना। ओके, तो ये जो कंसेप्ट है दोस्तों आप लोगों का ए प्लस बी के होल स्क्वायर के ऊपर कंसेप्ट है आपका। आप लोगों ने एक फॉर्मूला पढ़ा होगा अपना अलजेब्रा के अंदर, आप लोग देखोगे ए प्लस बी का होल स्क्वायर, तो ये होता है आपका A square plus B square plus two A B. ठीक है, तो आपको ना, आपने अगर स्कूल टाइम पे ये फॉर्मूला वैसे बड़ा ही नॉन फॉर्मूला है, है ना, बहुत जगह मतलब एट नाइन से हम यूज़ करना स्टार्ट कर देते हैं इस फॉर्मूले को। ठीक है, तो आप लोग ना इस तरीके से यहाँ पे तो आप लोग जंप करना सीख गए होगे, है ना, स्कूल टाइम पे यहाँ से इस तरीके इस पे जंप करना सीख गए होगे, बट आज मैं आप लोगों को इधर से इस पे जंप करना सिखाऊंगा, इस एक्सप्रेशन से हम इस फॉर्म पे जंप करना सीखेंगे। ठीक है, मीन्स जैसे कि ये आपको नंबर लिखा गया है, है ना, यहाँ पर लिखा गया आप लोगों का under root eight plus two root fifteen, means ये जो रूट वा, ये जो टू, टू रूट है ना, ये आपका टू ए बी वाली फॉर्म है, टू ए बी वाली फॉर्म है, और ये जो आपका एट है ना, ये आपका A square plus B square वाली फॉर्म है, ओके ना। तो बस आपको यहाँ पर पहचाननी है कि भाई आप लोग एक चीज नोट कर रहे हो कि यार यहाँ पर ए है, यहाँ पर बी है, ये भी ए है, ये भी बी है, यानी कि अब जब मैं इस ए का स्क्वायर कर देता हूँ तो ये आ जाता है, जब मैं बी का स्क्वायर कर देता हूँ तो ये आ जाता है, और इन दोनों को ऐड करने के बाद मेरा एट बन रहा है। तो वही चीज मुझे यहाँ पर देखना है कि भाई मुझे फिफ्टीन को ऐसे दो नंबर के अंदर ब्रेक करना है, मुझे फिफ्टीन को ऐसे दो नंबर के अंदर ब्रेक करना है जिनका स्क्वायर करने के बाद जब मैं एडिशन करता हूँ ना, तो एडिशन करता हूँ तो मेरा ये वाला नंबर बनना चाहिए, ठीक है। आप लोग देख पा रहे हो कि ए और बी है यहाँ पर मेरे पास, ठीक है। जब मैंने ए का स्क्वायर करा, जब मैंने ए का स्क्वायर करा तो मेरे पास ये बना, जब मैंने बी का स्क्वायर करा तो ये बना, जब मैं इन दोनों को ऐड कर देता हूँ तो मेरे पास ये बनता है, ओके। ए का स्क्वायर करा तो ये बना, बी का स्क्वायर करना ये बना, जब मैं इन दोनों को ऐड कर देता हूँ तो मेरे पास ये एट बनता है। तो बस मुझे फिफ्टीन को ऐसे दो नंबर के अंदर ब्रेक करना है, यानी कि जिनका स्क्वायर करने के बाद जब मैं ऐड करता हूँ तो ये मेरा आगे वाला नंबर बनना चाहिए, ओके। बट कंडीशन ये है कि यहाँ पर आपका बाहर टू होना चाहिए, रूट के बाहर, रूट के बाहर टू होना चाहिए, रूट के बाहर टू होना चाहिए, कंडीशन आपकी एक ही रहेगी, ओके। तो चलिए जी ब्रेक करिए फिफ्टीन को ऐसे। अच्छा देखो मैंने कुछ क्वेश्चन लिए हैं थोड़े बहुत, तो आप लोगों की, आप लोगों को जो भी थोड़ा डाउट हो रहा होगा ना सर, थोड़ी दिक्कत लग रही होगी सर कैसे होगा कैसे होगा, वो सब क्लियर हो जाएगा अभी, ठीक है। सो ऐसे दो नंबर्स के अंदर ब्रेक करो, तो आपने ब्रेक करा सर फाइव रूट फाइव इंटू रूट थ्री, है ना, फाइव थ्री से फिफ्टीन होता है, तो रूट फाइव और रूट थ्री को मल्टीप्लाई करूंगा तभी तो मेरा रूट फिफ्टीन बनेगा, ओके ना। मीन्स अगर मैं रूट फाइव का स्क्वायर करता हूं दोस्तों तो ये मेरा फाइव हो जाएगा, रूट थ्री का अगर मैं स्क्वायर करता हूं तो थ्री हो जाएगा, और अगर मैं इन दोनों को ऐड करता हूं, एक सॉरी, एंड अगर मैं इन दोनों को ऐड करता हूं तो मेरे पास आ जाएगा यहाँ पर एट, क्लियर है। रूट फाइव का स्क्वायर करा फाइव, रूट थ्री का स्क्वायर करा थ्री, इन दोनों को ऐड करा मेरे पास एट। मीन्स अब मैं इसको सीधा सीधा लिख सकता हूं कि जो मेरा रूट फाइव है और रूट थ्री का स्क्वायर है, ओके, रूट फाइव और रूट थ्री का स्क्वायर है ये, और यहाँ पर ये रूट था तो स्क्वायर से रूट कैंसिल हो जाएगा, सो आंसर आ जाएगा मेरा root five plus root three, ठीक है जी, बात क्लियर है। मीन्स आपने देखा भाई ये मेरा ए और बी है, ये ए और बी का तो स्क्वायर था, यहाँ पर ए है और ये बी है, तो यानी ए और बी का तो स्क्वायर था, तो यहाँ पर मैंने लिख दिया भाई ए और बी, ए और बी का होल स्क्वायर, रूट स्क्वायर से रूट कैंसिल हो जाएगा। अब वीडियो पॉज करके ना इस क्वेश्चन को खुद ट्राई करना आप लोग, ठीक है, ओके। सो ऐसे दो नंबर्स के अंदर ब्रेक करना है जिनका स्क्वायर करने के बाद मेरा सेवन बन जाए। तो आप कहोगे सर सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व, बट छः और दो ना आठ होता है, सेवन नहीं होता, है ना।
ओके, और कोई नंबर देखो यार, आप कहोगे sir root four into root three, ठीक है, फोर चार और तीन सात होता है ना। ओके, मीन्स अगर मैं फोर का स्क्वायर करता हूँ, रूट फोर का स्क्वायर करता हूँ तो फोर आ जाएगा, रूट थ्री का स्क्वायर करता हूँ तो थ्री आ जाएगा, इन दोनों को ऐड करने पे मेरा सेवन बन रहा है। मीन्स ये मेरा root four plus root three का होल स्क्वायर है। ओके, रूट फोर और रूट थ्री का होल स्क्वायर है, मीन्स स्क्वायर से रूट कैंसिल हो जाएगा, so answer is root four plus root three. Sorry, एक चीज यहाँ पे और चीज नोटिस करना, ओके ये जल्दबाजी में निकल जाती है कि जब भी यहाँ पर अगर माइनस होना तो इन दोनों के बीच में माइनस लगेगा, अगर इन दोनों के बीच में प्लस हुआ गाइस तो इन दोनों के बीच में प्लस लगेगा, ठीक है। ये चीज थोड़ा नोटिस करके चलना, आप लोग गलती कर देते हो, मुझसे भी कभी कभार जल्दबाजी में मिस हो जाती हैं सारी चीजें, ठीक है, कि यहाँ पर मैं देखना भूल जाता हूँ ये माइनस था तो फ्लो फ्लो में निकल जाती हैं चीज़ें, तो थोड़ा यहाँ पे सिली मिस्टेक होने के चांसेस रहते हैं, ठीक है। तो अगर यहाँ पे माइनस है तो यहाँ पे आप लोग माइनस करना, वो root four minus root three का होल स्क्वायर है आप लोगों का। ओके, इस तरीके से ये भी करना, आप लोग देख पा रहे हो कि भाई रूट टू, चलो ये होमवर्क एक बार वीडियो होमवर्क में नहीं देना चाहता, एक बार वीडियो पोस्ट करके खुद ट्राई करो ये, ठीक है। तो रूट टू और रूट वन इसके अंदर ब्रेक करूंगा मैं, root two into root one के अंदर, ठीक है। अगर मैं रूट टू का स्क्वायर करता हूँ तो टू हो जाएगा, रूट वन का स्क्वायर करता हूँ वन हो जाएगा, वन और टू आपका थ्री हो गया, ठीक है ना, वन और टू आपका थ्री हो जाएगा। Means root two plus one का होल स्क्वायर है, स्क्वायर से वो कैंसिल हो जाएगा, तो रूट टू प्लस वन। अब देखो इस चीज को आप लोग कितनी जल्दी कर पा रहे होगे, है ना। आगे बढ़ते हैं। अब देखो इस, ये वाला क्वेश्चन भी पिछले क्वेश्चन की तरह ही होगा, बट यहाँ पर ना आपका एक थोड़ा सा डिफरेंस है। वहां पर आपका बाहर टू था, यहाँ पर टू नहीं है। अगर यहाँ पर बाहर रूट के बाहर टू नहीं है तो आप कोई बात नहीं, आप टू बना लो, ठीक है। जैसे कि अगर मैं फोर को ब्रेक कर सकता हूँ टू इंटू थ्री के अंदर, वो सॉरी टू इंटू टू के अंदर, तो टू को ना मैं अपना टू एक बाहर ही रहने दूंगा, बिकॉज जस्ट मुझे टू ए बी वाली फॉर्म चाहिए, तो इस टू को मैं बाहर ही रहने दूंगा और इस ये इस वाले टू को मैं रूट के अंदर ले जाऊंगा, ठीक है। अब जब ये रूट के अंदर जाएगा तो ये रूट के अंदर जाएगा तो नंबर डबल हो जाएगा, यानी फोर हो जाएगा ये, ठीक है। तो यह हमारे पास फॉर्म बन जाएगी ten plus two root twelve, clear है, टेन प्लस टू रूट ट्वेल्व। अब देखो ट्वेल्व को एक ऐसे नंबर के अंदर ब्रेक करना है जिसको प्लस करने के बाद आपका टेन बने, ठीक है। सो सिक्स टू से ट्वेल्व, तो बट छः और दो तो आठ होता है आपका। ओहो मैंने एक गलती कर दी यार, मतलब मैंने बोला फिर भी मैंने नहीं करा कि ये अंडर रूट में जाएगा तो आपका फोर हो जाएगा ना, फोर सिक्स ट्वेंटी फोर बनना चाहिए, ठीक है। ट्वेल्व टू से ट्वेंटी फोर, तो बारह और दो तो चौदह होता है, और माइनस मुझे करना नहीं है कि बारह में से दो माइनस कर दिया दस बन जाएगा, नहीं, मुझे प्लस ही करना है। तो मुझे यहाँ पर करना पड़े root six plus root four, root six and root four, यानी कि रूट सिक्स का अगर मैं स्क्वायर करता हूँ तो मेरा सिक्स हो जाएगा, रूट फोर का अगर मैं स्क्वायर करता हूँ फोर हो जाएगा, छः और दो, छः और चार आपका दस होता है। मीन्स ये आपका रूट सिक्स।
plus root four का होल स्क्वायर होगा, स्क्वायर से ये रूट कैंसिल हो जाएगा, सो रूट सिक्स प्लस टू का होल स्क्वायर है, रूट सिक्स प्लस टू इसका आंसर हो जाएगा। ओके, सेम क्वेश्चन आपका ये भी है, इसको भी करिए आप लोग। सिक्स आपका बाहर है, इसको बस टू ही बाहर रहने देना, बाकी सारा नंबर अंदर ले जाइए। टू थ्री या सिक्स है, तीन का रूट के अंदर लेके जाऊंगा तो थ्री थ्री से नाइन हो जाएगा, नाइन माइनस टू, नाइन टू ज़ा एटीन, क्लियर है। एटीन को ऐसे दो नंबर में ब्रेक करना है, जिसको स्क्वायर करने के बाद ऐड करता हूं तो मेरा नाइन बनना चाहिए, है ना। तो कर लिए भाई, छः तीन अट्ठारह, सिक्स थ्री ज़ा एटीन, तो ये आपका आंसर आ जाएगा root six minus root three का होल स्क्वायर। सीधा सीधा आंसर करना है आप लोगों को। ओके, अब मैं पूरा डिटेल में नहीं करके दिखाऊंगा। ओके दैट्स ऑल गाइज, तो अपना ये वाला टॉपिक भी कंप्लीट होता है। और आप लोग अगर यहाँ तक आए हो तो बहुत बहुत धन्यवाद, बिकॉज मैं कुछ इरेलीवेंट करवा ही नहीं रहा हूँ, ठीक है। अगर आप लोग इसके अंदर भी चीज़ें मिस कर रहे हो तो बहुत कुछ मिस कर रहे हो, ठीक है। पीडीएफ के लिए आप लोगों को Telegram Channel जरूर ज्वाइन करना है, पीडीएफ वगैरह मैं वहाँ पे देता रहता हूँ, प्रॉपर लेक्चर्स की मेरी अपडेट वर्जन वहीं मिलती रहेगी। आप लोगों को ना जो भी मुझसे क्वेश्चन पूछते हो ना कमेंट बॉक्स में करते हो यार, Telegram Channel ज्वाइन करो, वहाँ पे क्वेश्चंस वगैरह करो, ओके, कमेंट में नहीं करना, ठीक है, कमेंट में क्वेश्चंस करने लग जाते हो। ओके, तो मिलता हूँ अपने नेक्स्ट Lecture के अंदर। पढ़ते रहिए, मुस्कुराते रहिए और रिस्पेक्ट योर एल्डर्स गाइज, ठीक है। मिलता हूँ नेक्स्ट Lecture के अंदर। Tata bye bye, take care.